हेलो दोस्तों, यूनीक नॉलिज चानल जी के हाब मी आपका वेलकम हाब बिना लेट किये सुरू करते हैं, आज का पहला क्वेस्चिन हाँ एक, पत्थर को ठोकर मारने पर व्यक्ति को चोट लगने का क्या कारण है? ए, वेग, बी, समवेग, सी, जड़तव, डी, प्रतिक्रिया, करेक्ट आंशर, आप्षिन, डी, प्रतिक्रिया दो, किस देश के लोग सबसे ज्यादा पिज़ा खाते हैं? A. भारत देश के लोग, B. अमेरिका देश के लोग, C. रूस देश के लोग, D. जापान देश के लोग, उत्तर, B. अमेरिका देश के लोग तीन किस राज्य में सबसे अधिक मात्रा में पशु है? A. पंजाब में, B. मध्यप्रदेश में, C. हरियाना में, D. महाराश्च्र में, कुत्तर, B. मध्यप्रदेश में चार आवेश की प्रवाह की दर्कों कहते हैं A. धारा, B. प्रतिरोध, C. विभव, D. विभवांतर, उत्तर, A. धारा 5. एक किलोवार्ट घंटा बराबर है, A. 3.620 डिगरी जूल, B. 10 जूल, C. 3620 फीट जूल, D. 105 जूल, उत्तर, A. 3.620 डिगरी जूल 6. विभवांतर मापने के लिए किस युक्ती का उप्योग होता है, डॉट, A. एमीटर, B. वोल्टा मीटर, C. वोल्ट मीटर, D. ओमीटर, उत्तर, C. वोल्ट मीटर 7. यदि वायुमंदल नहीं हो, तो प्रित्वी से आकाश किस रम का दिखाई देगा, A. काला, B. नील, C. नारंगी, D. लाल, उत्तर, A. काला 8. निकट द्रिश्टी दोश, शौट साइडनेस, सही की जा सकती है, डॉट, A. उत्तलावतल लेंसे, B. उत्तलो उत्तल लेंसे, C. उत्तल लेंसे, D. अवतल लेंसे, उत्तर, D. अवतल लेंसे 9. सामान्य आख के लिए सुस्पष्ट द्रिश्टी की नियूनत्तम दूरी होती है, A. 10 सेंटीमीटर, B. 15 सेंटीमीटर, C. 45 सेंटीमीटर, D. 25 सेंटीमीटर, उत्तर, D. 25 सेंटीमीटर 10. फोटोग्राफी में उप्योग किया गया प्रकाश समवेदी योगिक है, A. सिल्वर क्लोराइड, B. सिल्चर सल्फाइड, C. सिल्वर ब्रोमाइड, D. सिल्वर ऑकसाइड, उत्तर, C. सिल्वर ब्रोमाइड 11. आख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रन होता है, A. कुतली के द्वारा, B. परितारिका के द्वार, C. श्वेद पतल के द्वारा, D. आख के लेंस के द्वारा, उत्तर, B. परितारिका के द्वार 12. कार के हेड लाइट में किस दरपण का प्रयोग किया जाता है? A. सम्तल B. गोलिय उत्तल C. परवल्याकार अवतल D. सम्तलो उत्तल उत्तर C. परवल्याकार अवतल 13. एक मनुष्य अपने सिर पर बोज लिये खड़ा है, तो उसके द्वारा किये गए कार्य की मात्रा होगी A. बोज के बराबर B. बोज से दूना C. बोज का आधा D. शून्य उत्तर D. शून्य 14. यदि किसी वस्तू के वेक को दूना कर दें, तो उसकी गतिज उर्जा होगी A. चौगुनी B. दुगुनी C. आठ गुना D. समान उत्तर A. चौगुनी 15. सपष्ट प्रतिध्वनी सुन्ने के लिए परावर्तक सता और ध्वनी स्त्रोत का बीच नियूनत्तम दूरी कितनी होनी चाहिए A. बीस मीटर B. तीस मीटर C. सत्रा मीटर D. चालीस मीटर उत्तर C. सत्रा मीटर 16. स्त्रियों की आवाज पुरुषों की अपेक्षा पतली होती है क्योंकि स्त्रियों की आवाज A. की आवरिती अधिक होती है B. की तरंदेर्ध्य अधिक होती है C. का वेग अधिक रहता है C. का आयाम अधिक होता है उत्तर A. की आवरिती अधिक होती है 17. खाना बनाने का बर्तन में कौन सी गुण होना चाहिए? A. निम्न विशिष्ट उश्मा तथा निम्न चालकता B. उच्च विशिष्ट उश्मा तथा उच्च चालकता का C. उच्च विशिष्ट उश्मा तथा निम्न चालकता का D. निम्न विशिष्ट उश्मा तथा उच्च चालकता का, उत्तर, C. उच्च विशिष्ट उश्मा तथा निम्न चालकता का. 18. एक द्रफ की बून सयोजित होती है. क्योंकि इसके कणों का आकर्शन इसका संभव क्षेत्रफल नियूनतम करता है, इस परिघटना को कहा जाता है? A. प्रिश्ट तनाव B. आधिक्य C. गुहिकायन D. श्यांता A. प्रिश्ट तनाव दोस्तों अमिद है आपको ये लेक्चर पसंद आये होगी और हाँ आप अपना लाइक कमिन्स और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूले थैंक यू ओल